सीकर-श्रीगंगानगर एक्सप्रेस ट्रेन शुरू, रेल राज्य मंत्री ने दिखाई हरी झंडी। सीकर-श्रीगंगानगर एक्सप्रेस ट्रेन का रविवार को उद्घाटन हो गया। ये सेवा शुरू होने से यात्रियों को एक बड़ी सौगात मिली है। ये रेल सेवा सादुलपुर हनुमानगढ़ और सादुलपुर रतनगढ़ सरदारशहर-बीकानेर रेलखंड के विद्युतीकरण के कार्य एवं सादुलपुर बाईपास लाइन कार्य के रूप में मिली है। सादुलपुर में रविवार को रेल राज्य मंत्री राजेन गोहांई ने गाड़ी संख्या 14716/15 सीकर-श्रीगंगानगर सीकर एक्सप्रेस रेल सेवा का शुभारंभ किया। रेल राज्य मंत्री ने कहा कि पिछले पांच सालों में रेलवे में काफी बदलाव आया है। आमजन को राहत पहुंचाने के लिए रेलवे द्वारा शुरू किए गए प्रोजेक्ट पूरे हो चुके हैं। इस अवधि में रेल परिसर को स्वच्छ रखने, यात्री सुविधाओं में बढ़ोतरी करने, आरओबी एवं आरयूबी के निर्माण कार्य के साथ अनेक नई ट्रेनों के संचालन और कई गाड़ियों में विस्तार के कार्य शामिल हैं। सांसद राहुल कस्वां ने कहा कि पिछले वर्षों में कई क्षेत्र ब्रॉडगेज लाइन से जुड़ चुके हैं। अब विद्युतीकरण का कार्य किया जा रहा है। इससे यहां के लोगों की देश के अन्य हिस्सों में जुड़ाव में सुविधा रहेगी। रिंगस जयपुर के ब्रॉडगेज का कार्य पूरा होने पर लोगों को जयपुर के लिए सीधी गाड़ी भी जल्द ही मिलेगी। सीकर सांसद सुमेधानंद सरस्वती ने भी रेलवे द्वारा किए गए कामों की जानकारी दी। इस दौरान सादुलपुर विधायक कृष्णा पूनिया ने रेल राज्य मंत्री के समक्ष सादुलपुर स्टेशन से संबंधित समस्याओं के निराकरण और ट्रेनों के ठहराव की मांग की। नई रेल सेवा श्री गंगानगर सीकर एक्सप्रेस प्रत्येक मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को रात 10 बजे श्री गंगानगर से रवाना होकर अगले दिन सुबह छह बजकर पांच मिनट पर सीकर पहुंचेगी। वापसी में सीकर-श्रीगंगानगर एक्सप्रेस प्रत्येक बुधवार, शुक्रवार और रविवार को सीकर से रात ग्यारह बजकर दस मिनट पर प्रस्थान कर अगले दिन सुबह सात बजकर बीस मिनट पर श्री गंगानगर पहुंचेगी। इस रेल से फतेहपुर शेखावटी, चूरू, सादुलपुर, तहसील भादरा, नोहर, ऐलनाबाद, हनुमानगढ़ और सादुलशहर क्षेत्र के लोगों को फायदा होगा। इस गाड़ी में थर्ड एसी, दो स्लीपर सहित कुल 11 डिब्बे होंगे। उधर सादुलपुर हनुमानगढ़ खंड पर एक सौ उन्यासी किलोमीटर और सादुलपुर रतनगढ़-सरदारशहर-बीकानेर रेलखंड पर दो सौ छियासी किलोमीटर विद्युतीकरण का काम होगा। हनुमानगढ़ खंड पर इसके लिए एक सौ इकसठ करोड़ और सादुलपुर बीकानेर खंड पर दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए खर्च होंगे। इन दोनों कार्यों को सितंबर 2020 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस लाइन पर विद्युतीकरण होने से दिल्ली से बीकानेर बिना इंजन बदले गाड़ियों का संचालन संभव होगा। साथ ही बिजली से गाड़ी संचालित होने पर गाड़ी की मरम्मत की लागत भी कम होगी।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।